सभी लोगों को नमस्कार, आशा करता हूँ, सभी लोग अच्छे होंगे COVID-19 pandemic चल रहा है, country में situation day by day worst होती चली जा रही है हमें कुछ चीज़ें समझ में आ गई ही, ऐसे situation है, government एकदम से कुछ नहीं कर सकती तो कुछ steps हमें लेने पड़ेंगे दो solutions है, पहला solution, vaccination जो की government की तरफ से हो रहा है और होगा हलाकि time लग रहा है इसमें, और दूसरा, immunity development immunity एक ऐसी चीज़ है जो हमें develop करनी है और अभी COVID-19 का ये second wave है जो हमारे country में hit किया इसके इलावा अभी third भी आएगा, fourth भी आएगा तो सिर्फ vaccination से काम चलेगा नहीं चलेगा, I don't know कि vaccination जो हो रहा है, वो इस COVID का हो रहा है आगे जाके जो pandemics आएगे, उनके लिए हमें कैसे प्रपर रहना है तो मेरा कहना ये ही है, कि आप immunity पे थोड़ा काम करिए और एक चीज है, कि जब COVID पहली बार आया था country में प्लाइन चेंज करना चाहिए था, बहुत सारी चीज़े थी जो COVID से सीखनी चाहिए थी, sanitation और social distancing, unnecessary ना निकलना है, बहुत सारी चीज़े थी जो हमें सीखनी चाहिए थी, लेकिन हमने नहीं सीखी, तो उनी पे हमें काम करना है, vaccination तो government करवाएगी और vaccination उता रहेगा, हो जाएगा, लेकिन उसके बाद भी बहुत सी चीज़े हैं जो हमें करने हैं, जैसे सुबह जल्दी उटकर, deep breathing, meditation, yoga, जैसे आपके lungs strong हों, और खाने पीने में बहुत सारी नहीं हो, तो मैं आपको बहुत सारी चीज़े आपको मिल जाएंगी, मेरा कहना बस यह है, कि डाइट प्लान चेंज करो, और कुछ लाइफ स्टाइल चेंज करो, अभी वह अटरम शटरम अंट नहीं खाना है, कुछ अच्छा healthy खाओ, lifestyle healthy बनाओ, जैसे immunity अच्छी हो, immunity अच is just a flu type, यही कह सकते हैं, लेकिन एक ऐसा flu जैसे आपने हलके में लिया, तो यह बहुत भारी पड़ जाता है, तो बहुत से लोग का जो recover कर रहे हैं, उनकी immunity definitely अच्छी होगी, और जिनकी immunity अच्छी नहीं है, वो recover जल्दी नहीं करता है, बहुत सारी चीज़े डिस्टरब हो इसलिए I hope, आप लोग समझ रहे होगे, और आप लोग को क्या करना है, आप लोग को बस immunity पर दिहान देना है, और जल्दी जल्दी vaccinate होना है, चलिए, खयाल रखिये अपना, और अपने साथियों का हाल चाल लेते रहे हैं सबसे, मिलते रहेंगे